प्रेक की बाद एक बार फिरसे आप सभी का स्वागत है 22 जन्वरी को अयोध्या में राम लला की प्राण पतिष्ठा होने चारी है और 6 दिसंबर 1992 का दिन भी आदाता है जब विवादे धाचा गिराए गया था ये वही घटना थी जब अयोध्या में जन्व भूमी पर राम मंदर बनने का रासा खुला हम आपको एक ऐसी शक्सित से अब मिलवाने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी आखों के सामने इस सब कुछ घटित होते देखा एक पत्रकार के तौर पर उसकी रिपोर्टिंग भी की जिया बीजेपी के वरिशनेता प्रभाद जाने एक पत्रकार के तौर पर 6 दिसंबर 1992 को आयोध्या में उनकी मौझूद की थी हमें राम लला की प्रान प्रतिष्ठा होने जा रही है और करोडों देशवासियों का जो सपना है वो साकार होने जा रहे है जो कभी उन्होंने देखा था कि हां राम मंदर बनेगा लेकिन आज से 32 साल पहले आयोध्या में किस तरीके की तस्वीरे थी और उस वक्त जब 6 दिसंबर 1992 को वो विवादित ढाचा ढाया गया था तो क्या तस्वीरे वहां की थी आज आज आपको हम बिलकुल वही की जो आँखों देखा हाल है वो बताएंगे लेकिन आज आज आपको हम उनसे मिलवाने जा रहे हैं जो उस दिन के गवाह थे वो हैं प्रभाज जा जी और आज हम उनने किसी राजनयते गी या फिर बरिष्ट भाश्पानियता के नहीं ब तब वो बिवादित धाचा वहां पर ढाया गया था और कितनी संख्या में कितनी बड़ी संख्या में कार सेवक वहां पर पहुंचे थे मैं अयुद्या 1986 से जाता हूँ और बजरंग दल का नाम सुना होगा आपने उसके पहले अध्यक्स थे विने कटिया और दूसरे अध्यक्स संयुजक थे जैभान सिंग्जी पवैया तो हम लोग वहां पर राम नौमी में अक्सर जाय ही करते थे और मैं राम नौमी की रिप 92 को पहुंच गया था हूँ और मैं जब कार सेवकों से अलग-अलग टेंटों में जाके बार्त करता था वहां हर घर मंदीर है अब जाएंगे तो मुझे कुछ मेरा सिक्सेंस बहुत तगड़ा है और जनलिस्ट रहा था मैं तो मुझे लगा कि कुछ इजबार होने वाला है क्योंकि मैं कार सिवकों का जो मूड देख रहा था वो आरपार का था एक तब कि बहुत हो गया बाकि मंदर बनना ही चाहिए हां कुछ होना ही चाहिए तो एक तारीक दो तारीक तीन तारीक लोगों का ताता ऐसा ट्रकें जाम हो गई लखनाउस से लोग आनी पारे थे ट्रकें रुख गई हाहा कार मचा युद्या में चार तारीकों तो खाना नहीं मिल रहा था तो गाउवाले विचारे कारसेवलों को खिला रहे थे लेकिन कब तक खिलाएंगे पांस तारीक की घटना है मैं रात को तीन बजे मैं और BBC साउथ एसिया का रिपोर्टर माल टु मेरी दोस्ती हो गए थी उस दिनों से वहां गए तो देखा कि क्या लोग नहा रहे हैं आस्था का समुद्र उमर पड़ा था नर्मुंड ही नर्मुंड दिख रहे थे तो मुझे लगा कि ये तो कुछ हब होगा ही और पांस तारीक की रात को जब देखा मैंने कि तीन बजे से लाना सुरू हो गए लोग तीन मतलब छे तारीक और पांस तारीक को मंच बनना सुरू हो गया था धाचे के कुछ दूर पांसो मीटर दूर रिकार्ड करना और कैमरा रखता था मैं कलम रखता था उस समय ना कंप्यूटर ना वाटसप ना इमेल कुछ भेजी नहीं सकते चाहिए तो मैं सुबह उठा वहां से सर्यू से आया है तो मैं भी नहाँ दो लिया शर्यू में नहाया और हम लोग आ गए बहुत पत्रकार थे देश भर के पत्रकार थे और इतने में तो भासन सुरू हो गया सोग सिंगल जी का असोग जी सुरू हो गए तार से बग कोई भ भासन में जिनों लोग चलने लगे अब हमको भी लगा क्या हो रहा हुम तो फोटो कीचने में भासन में लगें थे और भासन लिखने में लगें वे थे आचार धर्मेंदर जीर बोलना वह इंतो भगवा सेफंड्ड जिसको बोलते हैं पन वो पट्टा बांदे हुए लोग रोकने के लिए थे कि कार सेवक बेरिकेट्स के आगे नहीं जाएं तो असोख सिंगल जी ने माई छिन लिया धर्मिन जी से कोई कार सेवक आगे नहीं बढ़ेगा कोई कार सेवक नहीं बढ़ेगा असोख सिंगल वस ग्रेट मैं और इस मुमेंट के पीछे अगर कोई क्या सम्हता स्माइला लोग तो क्यों में आईू से ॉआ लाखों लोग ठे तो वहाँ मैंने सुनाया कुटी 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 काटी काटी अब मैं इसल ανα थे कौरंडू में पारं कि तमीन लादू आंधरा ज해 गुम्बत पे लोग चड़ गए सुबह कितने बज़े से शुरू हुआ था दस बज़े से सबसुरू हुई थी और ग्यारा बज़े बेरी गेट्स तोड़ दिया लोगों ने और देखते देखते में पांसो हजार लोग गुम्बत के तीनों गुम्बत पे चड़ गए लोहे का जो पीलर होता है उसको पत्थर से तोड़ते देशे जिससे खोदने में आसानी हो तो ऐसे हज़ारों लोहे के जो पीलर से लगे हुए थे बांडरी डाचे के उस सब निकाल लिया सुए वहां कारसे को ने अब निकाल के उसको तोड़ने लगे नीचे से अब उपर जो चड़ गए थे उनको उपर से नीचे से फेक के दे रहे थे कि तुम उपर से तोड़ो अब इस बीच में लोग गिरने लगे बहुत ओके सिर फूट गए बहुत घायल हुए रोने लगे अस्पताल जाने लगे देखते देखते ग्यारा बच कर 35 मिनट पर पहला गुमबद गिर गया अब और जो सा गया लोगों को कि अब तो हटा हो यह रटा ही खतम करो कितने गुमबद थे सर वहां तीन गुमबद थे और राम लला उसमें विराजित थे एक गुमबद में तो दूसरा गुमबद गिरा 12 बजे तीसरा गुमबद लगबग 1 बजे तो राम लला उसमें विराजित थी नहीं उस वीच में राम लला जी को निकाल लिया गया और एक पिंक कपड़ा लाया गया और एक उचे स्थान पे उनको रखके उनका पूजा पाट जो अभी भी पूजा करते हैं वही थे उस समय को कि राम लला की लड़ाई थी तो राम लला तो सुरक्षित रहें अब लगा कि ये मलवा कैसे हटेगा तो आचार धर्मेंद जी ने गोशना कर द कि जाओ एक एक इट ले जाओ अपने अपने घरों में गाओं में बताना कि धाचा गिर गया है ये राम सिलाये हैं और हम अपने देखो धाचा गिरा कर आए हैं धाचा धाह कर आए हैं और एक आधे पौन घंटे में पूरा मलवा साप छोटी छोटी बच्चों को लेके मात कि नहीं नहीं मैसेज देने के लिए तो मैसेज देने के लिए सब लोग और मुझे लगा कि डेड़ बज गए और डेड़ बजे पूरा साफ हो गया था हूँ आप जब वहां पर रिपोर्टिंग कर रहे थे जैसे हम कभी करते हैं लेकिन आप आज देख रहे हैं मंदर बनती ह या जाती है आपके सामने भी आपके सामने भी आरही होंगी कि कैसे वहां पे लोग उसके नीचे दबे होंगे हो कैसे निकले होंगे उसमें से कैसे दो किया था लगातार जा रहा था तो वहाँ एक इमर्जेंसी डूटी होती है एलेट्रिसिटी और टेलीफ़ॉन वालों की कि कुछ भी हो जाए तो मैंने उस समय स्टीडी बूत होते थे मोबाइल तो था नहीं मेल था नहीं कुछ नहीं था तो मैंने एक दस साल से दोस्ती करके रखे थी एक्जेकुडिव इंजिनियर से जो धाचे के नीचे उसकी डूटी थी मुझे करना का मेरे को या रिपोर्टिंग के लिए मदद करना मैं स्टीडी से इतना बहुत बात नहीं कर सकता पोलिंग बूट पे उसने मेरी मदद की मैं हर आधे घंटे की खबर ग्यारा बज़ के बीस मिनट पे ग्यारा बज़ के पैतारीस मिनट पे बारा बज़े पे क्या हुआ मैं धाचे के बगल से जो बीडी घर था उसमें मैं टेली फॉन से अपने स्वदेश को और मेरा स्वदेश उस दिन 60,000 प्रतियां भी की तो मेरा एक दोस्त था ओम टाइम्स का कानपूर का ओम तिवारी ग्यार ओम एक मदद करोगे तुम ग्वालियर चलोगे तो उसने का कि ग्वालियर डेड़ पहने दो बज़े रहे हैं चलना तो पड़ेगा फोटो का मज़ा ही नहीं है और मेरे अकबार में अगर स्वदेश में फोटो नहीं छपा तो इस कैमरे में आग लागा देना ची क् ग्यार अधिकर माननिता प्राप्त पत्रकार था तो मैं कार्ट दिखाता गया पेट्रोल भराना मुस्किल सब जगा पेट्रोल पंबन सब बन लेकिन मैं आगरा करकर के मैं जैसे तैसे डखनव लखनव से कानपूर कानपूर से भिंड और मैं साड़े-12 बजे रात को पहुंचा तो मेरी सांस में सांस आई पहले तो दिया फोटो सब निकालके तो फोटो आप जानती हैं उस समय निकालना बनाना स्कैन करना अब उस सब चीजें उस समय तो थी नहीं स्कैन करना लेकिन उसको सब को प्रिंट आउट निकालके सब हुआ और मैं लिखता गया अब मेरे पास गाड़ियों की भी भिंड मुरेना दतिया शीव पूरी ढब रा गुना असोक नगर सब जीपें सोच गाड़ जा समाचार पत अब उनकी कौपियां ऐसी की भाई साब त्रिबल कर जीजे चोबल तो चोगुना जहां पांच जार को भी जादी दिवां दस जार म लेकिन आपका सरजूश था आपका जजबा था वो भी अख़वार बालों ने उस वक्त देखा होगा आपके संपादिकों ने देखा होगा मेरे संपादिक ने कहा कि आप पहुंचे वो भी सिर्फ वो सच्ची आँखों दे की हाल जनता तक पोटों में विस्वास होता है ल अगर धांचा होता तो कोई स्टेल आता कोई कुछ करता लंबे सालों का जो संघर्ष कहें या फिर कोट कचरी के जो फैसले कहें उसके बाद आप वहते हासिक पहला रहे हैं पूरा देश साक्षी बन रहे हैं एक बदलता हुआ योध्या धार्मिक स्थल जो भविस्व में पांच साल बाद विश्व का सबसे बड़ा अयुद्या प्रेटा नस्तर मनेगा जैसे विश्व हिंदू परसद राश्ट्री स्वैम सेवक संघ के मेहनत को कोई भूल नहीं सकता अडवानी जी की सोमनाज से अयुद्या की यात्रा कोई भूल नहीं सकता कार सेवकों के क्या जुनून था और आज जिस युग में भगवान आये थे रास्तिलक कराने के लिए बनवास काटके तृता युग में आज वही लोगों की खुसी है कि भगवान राम आ रहे हैं उस समय वो ससरीर आये थे इस समय वो एक मूर्ती के रूप में आ रहे हैं ये देखकर लोग आलादित हैं सारे संध प्रसंद हैं भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष प्रभाजजा हैं बरिश नेता हैं लेकिन एक पत्रकार हैं जनों ने आयोध्या में जब विवादत धाचा रहाया गया था उसकी आँखों देखा जो हाल है वहां का हमें बताया और अब वो ये कह रहे हैं कि अब उसके बती सा हैं क्योंकि पहले ढाचा ढाया गया थे सुद्देश के साथ की हा मंदर बनेगा और उसी समय येता हो गया था कि मंदर बनेगा अलकि इंतजार थोड़ा सा लंबा जरूर हुआ लेकिन अब पुछणा गया है जब प्रान प्रतिष्ठा होने जा रही और पूरा देश इसका साक्षी बनने जा रहा है क्यामरा मैं नागेंदर के साथ रंजना दुबे बंसली उस भूपाल